Hello dear friends, welcome to Learn India official channel. तो आप लोगों को SSC CGL 2022 के मोस्ट एक्सपेक्टेड MCQ करवा रहा था, जिसमें से पार्ट 1 हो चुकी है और पार्ट 2 ये जो है यहाँ ये भी मैं करवा चुका हूँ। तो आप लोग जो जो देख चुके हैं वो पार्ट 3 को देखिएगा और जो नहीं देखे हैं इस सब को दोनों जो पार्ट सेट 1 सेट 2 है दोनों को देख लें। और ये आज स्टार्ट कर रहे हैं सेट 3, इसमें कुल 40 क्वेश्चन रहेंगे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप लोग पूरे वीडियो को ज़रूर देखें और मुझे बताएं कि कितने मार्क्स आ रही है। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि भारत की जनसंख्या का वार्षिक वृद्धि दर वर्तमान में है, कितनी वृद्धि वार्षिक दर है? तो यहाँ 4 ऑप्शन दिया गया, आप लोग आंसर देने की कोशिश करें। तो इसका आंसर करेक्ट हो जाएगी ऑप्शन बी 1.64%। चलिए सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सेकंड क्वेश्चन दिया गया है कि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। यहाँ स्टेट पूछा गया है। ओके डियर, यहाँ ना समझें कि मतलब केंद्र शासित प्रदेश के बारे में और ना दिल्ली हो जाती। चलिए 3 नंबर में है कि भारत की वर्तमान साक्षरता दर क्या है? भारत की वर्तमान साक्षरता दर क्या है? ऑप्शन दिया गया है, आप लोग आंसर देने की कोशिश करें। तो इसका आंसर हो जाएगा 74.04%, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 4 में दिया गया है कि वर्तमान में कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत नगरों में निवास करती है? वर्तमान में कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत नगरों में निवास करती है? तो 31.16%, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया है 5 नंबर में, बिहार के पुरुष साक्षरता दर में साक्षरता में सबसे कम साक्षरता वाला राज्य है। बिहार के बाद पुरुष साक्षरता में सबसे कम साक्षरता वाला राज्य कौन सी है? तो हो जाएगा answer Arunachal Pradesh, option B correct हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन 6 नंबर, सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है, किस राज्य में सबसे कम जनसंख्या है? तो इसका करेक्ट आंसर सिक्किम हो जाएगा और क्षेत्रफल में सबसे कम गोवा होती है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी।
आगे दिया है 7 नंबर में, वर्तमान में भारत में कुल कितने रेल मंडल हैं? कितने रेल मंडल हैं? तो ये हो जाएगा 17, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगी। यहाँ कुछ व्याख्या में दिया गया है कि कोलकाता मेट्रो रेल का गठन 19 दिसंबर 2010 को रेल मंडल के रूप में किया गया है। ओके, चलिए आगे दिया है 8 नंबर में कि विश्व का सबसे ऊंचा सड़क मार्ग है। विश्व का सबसे ऊंचा सड़क मार्ग कौन सा है? तो ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी, लेह श्रीनगर। चलिए 9 नंबर स्टार्ट करते हैं। 9 में दिया गया है कि निम्न में से कौन सी प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है? प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा कौन सी है? तो इसका आंसर करेक्ट हो जाएगी कैलिफोर्निया की जलधारा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया है 10 नंबर में सुमेलित करने के लिए निम्न को सुमेलित करें ठंडी जलधारा को महासागर के साथ। तो अंटार्कटिक की जलधारा जो है इसका हो जाएगा बी, ओके, और लेब्राडोर की जलधारा एक से मिल जाएगा, और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की जलधारा हिंद महासागर से, और एक ऑप्शन और दिया गया है कनारी का जलधारा। तो फ्रेंड्स ये अटलांटिक महासागर में ही पड़ती है, इसलिए यहाँ ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, आगे चलते हैं 11 नंबर। यहाँ कुछ व्याख्या दिया है कि अटलांटिक और प्रशांत दोनों महासागर की ठंडी जलधारा का नाम अंटार्कटिक है। चलिए 11 नंबर है, संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह है। ये सारे मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं डियर, तो आप लोग एग्जाम से पहले ज़रूर इसको पढ़ के जाएं। तो 11 का हो जाएगा New York, option B correct हो जाएगी। आगे दिया है यूरोप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। यूरोप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सी है? तो हो जाएगा एल बुर्ज, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। आगे 13 नंबर में दिया है कि बुडापेस्ट किस नदी के किनारे स्थित है। सारे इंपॉर्टेंट हैं डियर। तो बुडापेस्ट किस नदी के किनारे स्थित है? डैन्यूब नदी के किनारे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगी। आशा करते हैं कि आप लोग भी जवाब दे पा रहे होंगे। 14 नंबर में दिया है उष्णकटिबंधीय घास भूमि को अफ्रीका में किस नाम से जाना जाता है? अफ्रीका में उष्णकटिबंधीय घास के भूमि को किस नाम से जाना जाता है? तो सोआना के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया 15 में, भारत में बॉक्साइट का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? बॉक्साइट, तो उड़ीसा में सबसे ज़्यादा होती है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। 16 नंबर में दिया है कि भारत में शुद्ध बोए गए क्षेत्र के लगभग कितने प्रतिशत भाग पर सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है? कितने प्रतिशत पे? तो 33%। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगी। 17 नंबर में दिया है कि geological survey of India, geological survey of India का मुख्यालय स्थित है, कहाँ स्थित है? तो ये कोलकाता में स्थित है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी, सही। आगे दिया है 18 नंबर में कि राउरकेला हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड दूसरी पंचवर्षीय योजना में निर्मित है, इसे किस देश की सहायता से स्थापित किया गया था? राउरकेला और हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड किस देश की सहायता से? तो जर्मनी की सहायता से हुआ था फ्रेंड्स। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। चलिए आगे दिया है 19 नंबर में स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी सेल की स्थापना वर्ष हुई है, कब हुई है सेल की स्थापना? तो 1974 में हुई है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर ये क्विज के रूप में आप लोग ले रहे हैं और जवाब दे पा रहे हैं, अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें और अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दें डियर। आगे दिया है कि भारी इंजीनियरिंग निगम लिमिटेड HEC Ranchi की स्थापना कब हुई है? तो 1958 में हुई है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया है रेल के इंजन बनाने का सबसे पुराना कारखाना है। चार ऑप्शन है, आप लोग आंसर देने की कोशिश करें तो इसका आंसर करेक्ट हो जाएगी चितरंजन में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया 22, भारत की सबसे पुरानी पर्वत शिखर है। ऑप्शन है हिमालय, मालवा, अन्नामलाई, अरावली। सबसे पुरानी तो ये अरावली है जो राजस्थान जिला में पड़ती है और ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगी डियर। चलिए आगे चलते हैं 23 कि दक्कन के पठार का निर्माण किस चट्टान से हुआ है? दक्कन के पठार का निर्माण किस चट्टान से हुआ है? तो 23 का सी करेक्ट हो जाएगा, ज्वालामुखी। चलिए 24 नंबर, कौन सी पर्वतमाला उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करती है? कौन सी पर्वतमाला उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करती है? तो इसका आंसर ए करेक्ट हो जाएगी, विंध्याचल।
चलिए 25 नंबर, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो शरावती नदी पर स्थित है कौन सा है? सबसे ऊंचा जलप्रपात हम सभी जानते हैं, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जोग जलप्रपात जो शरावती नदी पर स्थित है। चलिए 26 नंबर, ब्रह्मपुत्र नदी को असम में किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स यहाँ सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो आप लोग पूरे वीडियो को ज़रूर देखें। तो क्या जाना जाता है? दिहांग, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। ब्रह्मपुत्र को दिहांग असम में बोला जाता है। 27 नंबर, कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी है। सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी हो जाएगी? तो काली मिट्टी सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है कपास की खेती के लिए, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। 28 नंबर, मधुमक्खी पालन को हम किस नाम से जानते हैं? मधुमक्खी पालन को हम किस नाम से जानते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एपीकल्चर, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। 29 नंबर में दिया है कि राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 1 किसे कहते हैं? किसे कहते हैं? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा इलाहाबाद से हल्दिया, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। 30 नंबर में दिया है हीराकुंड बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? हीराकुंड बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये महानदी पर स्थित है और ये उड़ीसा राज्य में पड़ती है। Okay friends, option C correct हो जाएगी। आगे दिया है 31 नंबर में ब्लू हाउस किस देश के राष्ट्रपति का निवास है? ब्लू हाउस किस देश के राष्ट्रपति का निवास है? दक्षिण Korea, option A correct हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है 32, प्रथम वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? प्रथम वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? तो 1951 में, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया है कि माउंट पोपा किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? माउंट पोपा किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? मोड़दार पर्वत, ब्लॉक पर्वत, गुंबादार पर्वत और ज्वालामुखी पर्वत। तो यहाँ करेक्ट हो जाएगी ज्वालामुखी पर्वत, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया है रेगुर मिट्टी का रंग कैसा होता है? रेगुर मिट्टी का रंग कैसा होता है? काला होता है फ्रेंड्स, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया है कि आधुनिक मानव का पूर्वज कौन था? आधुनिक मानव का पूर्वज होमोसेपियंस था, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया है 36 नंबर में कि संविधान में भारत को किस प्रकार का राज्य कहा गया है? किस प्रकार का राज्य कहा गया है? तो ये राज्यों का संघ कहा गया है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया है 37 नंबर में कि कश्मीर को मुगल काल में किस शासक द्वारा विजित किया गया यानी विजय किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अकबर के द्वारा। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी, मतलब अकबर के द्वारा विजिट किया गया यानी देखा गया। ओके फ्रेंड्स, चलिए 38 नंबर में है कि कौन सा शासक अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद ले गया था? दिल्ली से दौलताबाद कौन शासक ले गया था? तो ये Mohammad bin Tughlaq. Option D correct हो जाएगी। आगे 39 नंबर में दिया गया है कि मुद्रास्फीति क्या है? मुद्रास्फीति क्या है? तो मुद्रास्फीति वस्तुओं और सेवाओं पर की गई तुलना में मुद्रा का अधिक उत्पादन। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, लास्ट क्वेश्चन ये है 40 नंबर का कि भारत में प्रति व्यक्ति आय में निम्न वृद्धि का प्रमुख कारण है, क्या कारण है? तो फर्स्ट में दिया है कि तीव्र जनसंख्या वृद्धि, उच्च मुद्रास्फीति और सी में दिया है सकल राष्ट्रीय उत्पाद की अपेक्षा मंद वृद्धि। तो फ्रेंड्स यहाँ ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगी, सभी के सभी सही हैं। तो यहाँ 40 क्वेश्चन जो सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हैं फॉर SSC CGL और GD के लिए भी। तो आप लोगों को आशा करते हैं कि बहुत अच्छा लगा होगा। आप लोग अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मुझे सपोर्ट करें डियर, सब्सक्राइब करके, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।